So Hey guys, आज का ये जो वीडियो और ध्र्क्राइक है मोबाइल फोन डिस्प्ले को लेगे, आपको पता होगा कि मार्केट में ज़ो है अलाब गिलाओ तरिके का जो क्वालिटी का डिस्प्ले है , वो मिलता है किसी भी फोन को लेके जैसे कि first copy हो गया second copy, third copy या फिर original display यहां पर एक quality और एक होता है जिसको कि हम diamond cut quality कहते हैं तो आज के इस video में हम बात करेंगे कि जो diamond cut quality display होता है और जो original display होता है दोनों के बीच में क्या-क्या difference होते हैं और क्या हमें जो diamond cut quality display है उसको लगाना चाहिए या original display में जो पैसा है व इस video में हम करेंगे और आप अगर इस्टोपिक के बारे में तो make sure इस video को इंदग दिखते रहना और चैनल पर नए आए हो तो चैनल को subscribe करके ही जाना तो चलिए इस video को start करते हैं सबसे पहले में आपको बताना चाहूंगा कि यह जो diamond cut quality display होता है यह कौन से great के level पे आता है तो देखो market में total 3 तरीके से 3 quality का display जो है मिलते हैं सबसे पहला मिलता है first copy display second copy display third copy display यानि जो third copy display होता है उसे हम normal quality का display कहते हैं second quality का यानि second copy का display होता है उसको हम diamond cut quality display कहते हैं और जो first copy का display होता है उसे हम premium quality display या folder कहते हैं और इसके अलाबा और एक quality होता है जो कि है original original के बारे में हम बात में बात करेंगे बट सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो diamond cut quality display होता है या फिर जो second copy display होता है उसमें क्या-क्या comparison हम कर सकते हैं original display के साथ में यहाँ पर जो premium quality display होता है जो first copy display होता है उसके बारे में हम अलग से आपको बताएंगे कि किस तरीके का वहाँ पर जो quality है वो मिलता है और price में कितना difference बगरा होता है बट अभी हम बात करेंगे जो diamond cut quality होता है उसमें कैसा quality और overall original के साथ में कितना अच्छा हमें जो display है वो मिलता है तो सबसे पहले हम बात करेंगे price के बारे में तो देखो जो original display आपको 4000 रुपे में मिलेगा वो ही same आपको diamond cut quality display आपको 2000 रुपे में मिलेगा यानि लगभग आप 50% जो कम दाम के उपर में जो diamond cut quality display है उसको ले सकते हो या फिल लगा सकते हो अभी हम बात करेंगे कि इसमें color contract के उपर में क्या क्या difference हमें मिलेगा तो देखो overall जो हम बात करेंगे जो original display होता है उसमें और diamond cut quality display में आपको 19-20 का color contract के उपर में जो difference है वो देखने को मिलेगा उसके अलबा और एक सवाल होता है कि अभी के टाइम पे काफी सारे phone में जो है 60 Hz पैनल आ रहे हैं 90 Hz पैनल आ रहे हैं 120 Hz पैनल आ रहे हैं तो यहाँ पे जो original display आप अगर उस तरीके का लगाते हो तो वहाँ पे आपको 60 Hz, 90 Hz, 120 Hz जो भी सारा पहले के टाइम पे जैसे चलता बढ़ उसी जगा के आप अगर डाइमन का क्वालिटी डिस्पेल लगाते हो तो भी आपको 60 Hz, 90 Hz, 120 Hz का जो रिफ्रेस रेट है वो भी मिलेगा यानि आपको यह होता है ना टौच रेस्पॉंस होता है या फिर जो स्मूथनेस होता है वो आपको बिल्कुल सेम टू सेम मिले है अभी हम अगर जो टौच रेस्पॉंस के बात करें तो टौच रेस्पॉंस में आपको कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा बट आप अगर बहुत ज़्यादा गेमिंग बगरा करती हो तो उस केस में आपको थोड़ा सा फील हो सकता है कि यह जो डिस्पले है इसमें चाहूंगा कि आपके फोन में अगर सुपर एमूलेट डिस्पले है या फिर किसी तरह के कहा ओलेट पैनल डिस्पले है तो उस केस में आपको डाइमंड कर डिस्पले है वहां पे LCD पैनल डिस्पले ही देखने को मिलेगा यानि आपके फोन में पहले से सुपर एमूलेट य जगह पे super emulate display ही लगाना है तो आपको premium category के उपर में जाना होगा या फिर आपको जो original categories है उसके उपर में जाना होगा तभी जाके आप जो original feed है वो ले सकते हो बाकि अगर आपके phone में HD IPS panel display है तो उस case में आप जो diamond cut quality display है उसको install करके proper uses जो है कर सकते हो अभी यह सारे चीज़ हचान कर सकते हो कि phone में original display लगाया गया है या फिर जो diamond cut display लगाया गया है दोनों के बीच में तो यहाँ पर देखो color contrast को देखके आप easily पता कर सकते हो अगर आपके पास में दो phone है तो यानि आपके पास में स्रीपर से भी एक phone है और उसमें स्रीपर से पावगर color contrast देखोग तरीका है कि उसका fittings अगर हम original display की बात करें तो original display को fitting करने में आपको 3-4 चीजों की जोरत परता है वो मैंने पिछले वाले वीडियो में भी बताया था कि original display के साथ-साथ उसका middle frame है वो भी आता है और दोनों को fit करने के लिए जो gasket है वो भी आता है और यह तीनों चीजों क तो आप अगर fitting करोगे ना original display के साथ-साथ तो यहाँ पर जो finishing है वो proper finishing होता है और उसी के जगा पर अगर हम जो diamond cut quality display है उसके fitting के बात करें तो उसी के साथ में आपको कुछ भी ऐसा नहीं मिलता है आपको स्रीपर से display मिलगा और उसी display को आपको जो glue के साथ है उसको fitting करना है mobile phone के उपर में तो दोनों के बीच में जो fitting है उसमें difference मिल जाएगा और उसी से आप पता कर सकते हो कि जो fitting है वो अगर आपको थोड़ा सा गरबर लगा तो उसमें जो diamond cut quality display है वो ही लगाया गया है तो आपका अगर कोई भी phone damage होता है डिस्पले टूट जाता है तो आपका budget अगर नहीं है original display को लगाना या फिर premium quality display को अफ़र्ट आप अगर नहीं कर पाते तो आप जो diamond cut quality display है उसको भी लगा के proper जो यूजियास है अपने phone का वो कर सकते हो बस आपको ये ध्यार रखना है कि आप जिस दुकान में जाके जो display का fitting कर रहे हो वो जो दुकान वाला है व और जो original display होता है दोनों के बीच में क्या क्या difference होते हैं तो फिर भी अगर कोई भी सवाल है फिर सुजाब है इस टोपिक से रिगारिंग तो आप इस वीडियो का comment section में मुझे पूछ सेकते हो आज के लिए बस इतना है गास मिलते हैं किसी interesting सब वीडियो में तब तक के वाइसें गाइस थैंक्यू